नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। पार्ट नंबर 26 आपके सामने है। हम बात करते हैं ALBA, A L B A, Bolivian Alliance of Latin American countries, ये इसकी फुल फॉर्म है, ठीक है। ALBA, देखिए यह लैटिन अमेरिकी देशों का एक क्षेत्रीय संगठन है। किसी समय बोलीविया के राष्ट्रपति बोलिवार ने ऐसा संगठन बनाया था जो 19वीं शताब्दी में था, फिर यह लुप्त हो गया। लेकिन 2004 में वेनेजुएला के राष्ट्रपति ह्यूगो चावेज ने इसे फिर से स्थापित कर दिया, या कह सकते हैं इसे फिर से जिंदा कर दिया। ALBA की बात कर रहे हैं। इसमें कुल कितने देश शामिल हैं? 11। इनकी साझी मुद्रा क्या है? सुक्रे। ALBA की साझी मुद्रा सुक्रे है। 2004 में वेनेजुएला के राष्ट्रपति ह्यूगो चावेज ने इसे फिर से स्थापित कर दिया। इसकी फुल फॉर्म है Bolivian Alliance of Latin American countries और इनकी मुद्रा क्या है? सुक्रे। ये जो है ALBA, यह एक छोटा सा संगठन है जिसका उद्देश्य है कि इस क्षेत्र के देशों के बीच सहयोग बनाए रखना, इस क्षेत्र को परमाणु संकट से दूर रखना। लेकिन इन सब के अलावा एक पीछे का उद्देश्य है, वो उद्देश्य जो दिखाई नहीं दे रहा, यह भी है कि अमरीकी प्रभुत्व से बचना, जो कि चावेज ने, ह्यूगो चावेज ने अमरीकी नेतृत्व का कटु आलोचक होने के कारण था। ये जो कारण था, जो ह्यूगो चावेज था, ये अमरीकी नेतृत्व का कटु आलोचक था। उस कारण ये कहा गया कि अमरीकी प्रभुत्व से बचना भी इसका क्या है, एक उद्देश्य जो कि सामने नहीं है लेकिन है ज़रूर। ALBA की मुद्रा सुक्रे, जैसे कि हम बता चुके। ALBA का मुख्यालय है कराकस में, कराकस में। देखिए इसके सदस्य देश जो 11 हैं वो कौन-कौन से हैं। पहला है एंटीगुआ बरबुडा, दूसरा बोलीविया, तीसरा क्यूबा, चौथा डोमिनिका, डोमिनिका, पांचवा Ecuador, Grenada, Nicaragua, Saint Kitts and Nevis, Saint Lucia, Venezuela और लास्ट है सेंट विंसेंट व दे ग्रेनाडिन्स। देखिए कभी पूछा नहीं जाता इनके देशों का नाम, लेकिन फिर भी हम अगर पढ़ रहे हैं तो हमें एक बार देख लेना चाहिए कि इसमें कौन-कौन से कंट्रीज आते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब हम बात करेंगे यूरोपीय संघ की, जिसको EU शॉर्ट फॉर्म में कह देते हैं, यूरोपियन यूनियन। देखिए ये जो यूरोपियन संघ है, इसका जो बनने का क्रम है वो पहले तो यूरोप का एक आर्थिक समुदाय बना, उसके बाद में यूरोप का समुदाय बना और फिर ये यूरोपीय संघ 1992 के अंदर सबके सामने EU के रूप में आया। देखिए इसमें हुआ क्या, 1955 1955 में पश्चिमी यूरोप के छह देशों ने यह निश्चय किया कि साझा बाजार स्थापित किया जाए। कैसा बाजार? ऐसा बाजार जिसमें साझी मुद्रा हो, साझा व्यापार हो। अब इस छह, ये जो छह देश थे ये कौन-कौन से थे? France, Italy, Belgium, Netherland, Luxembourg और पश्चिमी जर्मनी। इन छह देशों ने मिलकर ये निश्चय किया कि एक साझा बाजार हमें स्थापित करना चाहिए। इसलिए 1957 में रोम की संधि पर क्या हो गए? हस्ताक्षर हो गए। उसी के तहत 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन, 1958 में यह अस्तित्व में आया और जिसका नाम उस समय क्या था? यूरोप का आर्थिक समुदाय, जिसको शॉर्ट फॉर्म में डबल ई सी बोल देते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। अब फिर क्या हुआ? 1972, 1972 में इसमें ब्रिटेन और अन्य देश भी धीरे-धीरे शामिल हो गए, तो इसका नाम हो गया यूरोपीय समुदाय। देखिए नामकरण के चरण बता रहे हैं हम इसमें। तो अब ये नाम हो गया यूरोपीय समुदाय। फिर उन्नीस सौ बानवे में 1992 में एक संधि और हुई जिसको कहते हैं मॉस्ट्रिच संधि। ये संधि होने के बाद उन्नीस सौ तिरानवे से इसका नाम यूरोपीय संघ के नाम से जाना जाता है या जाना गया। इस इस मास्ट्रिच संधि से ही सभी सदस्य देशों की साझी मुद्रा क्या हो गई? यूरो। मतलब यूरोपियन यूनियन की, EU की साझी मुद्रा यूरो हो गई। ये किसमें हुआ? मास्ट्रिच संधि से। सभी देशों की विदेश नीतियां भी समान होंगी। तो मास्ट्रिच संधि में दो बातें तो विशेष कराई कि एक तो सभी की मुद्रा साझी मुद्रा यूरो होगी और दूसरी बात सभी देशों की विदेश नीतियां एक समान होंगी। फिर 2004 में 2004 में एक और संधि हुई, लिस्बन संधि। इसके तहत यह निश्चित किया गया कि अगर किसी एक सदस्य राज्य पर, जो भी इसका EU का सदस्य है उसके राज्य पर आक्रमण हुआ तो अन्य सदस्य देश उसकी क्या करेंगे? सहायता करेंगे। तो EU में एक ये लिस्बन संधि में ये बात और जुड़ गई। ये संघ क्षेत्रीय एकीकरण का बड़ा नमूना है। यह सफल भी हो रहा है। इसकी पांच संस्थाएं काम कर रही हैं। देखिए ये पांच संस्थाएं कौन-कौन सी हैं। इसमें पहली संस्था की बात करें तो ये है यूरोपियन कमीशन। यूरोपियन कमीशन, इसमें देश है सत्रह सदस्य देश होते हैं इसके अंदर। इस कमीशन में ये चार वर्षों हेतु चुने जाते हैं। और यूरोपियन कमीशन का कार्यालय कहाँ पे है? ब्रुसेल्स बेल्जियम और लग्जमबर्ग में, दोनों जगह इसका क्या है? कार्यालय।
दूसरा भाग है यूरोपियन संसद। अब देखिए, यूरोपियन संसद के अंदर कुल स्थान है 518। इसमें से सबसे अधिक जो सदस्य को स्थानों को मिला है वो है ब्रिटेन को, जिसमें है 81, इक्यासी। इस संसद का सत्र फ्रांस के नगर स्ट्रेसबर्ग में होता है। इसकी कमेटियों की जो बैठक होती है वो ब्रुसेल्स में होती है। बिल्कुल ध्यान रखने योग्य बातें हैं कि यूरोपियन संसद का जो सत्र होता है वो तो स्ट्रेसबर्ग नगर में होता है फ्रांस के, और कमेटियों की बैठक होती है ब्रुसेल्स में। और इसमें जो स्थान होते हैं, जो सदस्य होते हैं, उनके चुनाव, उनको चुना जाता है चुनाव के द्वारा। और यूरोपियन संसद का अगर हम सचिवालय की बात करें, प्रशासनिक विभाग की बात करें, तो ये लग्जमबर्ग में है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। तीसरा भाग है इसमें मंत्री परिषद। इसमें हर सदस्य देश का विदेश मंत्री भाग लेता है। यूरोपियन संसद की मंत्री परिषद में हर देश का विदेश मंत्री भाग लेता है, जिनकी संख्या 28, 28 है। इसका कार्यालय भी कहाँ पे है? ब्रुसेल्स में। फोर्थ है यूरोपियन कोर्ट। कोर्ट के हिसाब से न्याय की बात होगी यहाँ पे, तो इसमें 13 जज होते हैं और 6 महाधिवक्ता। इसका कार्यालय है लग्जमबर्ग में। यह न्यायालय यूरोपियन कोर्ट की बात कर रहे हैं, केवल उन विवादों को निपटाता है जो देशों की संधियों से संबंधित हैं। पांचवा है इसमें अंतिम आर्थिक व सामाजिक परिषद, यूरोपियन यूनियन का पांचवा भाग। ये बहुत ही बड़ा निकाय है। इसमें कुल एक सौ नवासी, वन एटी नाइन सदस्य हैं। यह निकाय उद्योगों में काम करने वाले मालिक और नौकरों के बीच विवादों का निपटान करता है। आर्थिक व सामाजिक परिषद। ये पांच भाग हो गए। इसके बाद में ये जो क्षेत्रीय एकीकरण है EU का, ये बहुत ही उत्तम उदाहरण है। शुरू में इसमें पश्चिमी यूरोप के देश शामिल थे, ठीक है। जब शीत युद्ध चल रहा था तो पूर्वी यूरोप के देशों को शामिल नहीं किया गया क्योंकि वो यूएसएसआर के गुट में थे। हमने शीत युद्ध अच्छे से पढ़ लिया, अब हमें उसके बारे में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। लेकिन उत्तर शीत युद्ध काल में ऐसे कई देशों को यूरोपीय संघ में शामिल किया गया, जैसे पोलैंड, रोमानिया, बुल्गारिया, स्लोवाकिया, चेक गणतंत्र। अभी तक जो रूसी संघ में प्रवेश नहीं दिया गया था उनको, क्योंकि वहां स्टालिन पंथी कम्युनिस्ट नेता के लोग भी सम्मिलित हैं। वास्तव में यह आर्थिक एकीकरण का नमूना है, EU है जो, क्योंकि इसमें साझा व्यापार की बात की गई थी, साझी मुद्रा यूरो की बात की गई है, तो वास्तव में ये एक आर्थिक एकीकरण का नमूना है। यह विचार फ्रांस के नेताओं की देन है, जिसमें श्यूमैन और जीन मोने प्रमुखता से इनका नाम लिया जाता है। इस निकाय का एक लक्ष्य यह है कि सारे यूरोप का क्या हो जाए, एकीकरण।
यूएसएसआर राष्ट्रपति गोर्बाचेव ने इसे साझा यूरोपीय घर की संज्ञा दी थी। बिल्कुल प्रश्न निकलेगा यहाँ से जब हम ऑब्जेक्टिव टाइप आपके लिए लेकर आएंगे तो उसमें आएगा यूएसएसआर राष्ट्रपति गोर्बाचेव ने EU को क्या कहा, साझा यूरोपीय घर या साझा यूरोपीय घर किसने कहा, तो गोर्बाचेव ने। इस समय केवल एक समस्या खड़ी है EU को लेकर कि इसका क्या नाम दिया जाए, क्योंकि ये ना तो राज्य है, ना संघ है, ना परिसंघ है और ना ही अंतर्राष्ट्रीय कोई संगठन है। तो इसका काम चलाऊ नाम दे दिया गया पराराष्ट्र राज्य। तो पराराष्ट्र राज्य भी EU को ही कहते हैं। अब इस संस्था के बारे में हम ये कह सकते हैं कि अद्भुत संस्था है, जहां साझी मुद्रा है, साझी नागरिकता है, इसलिए इसे राजनीतिक सिद्धांत के दायरे में किसी एक दायरे में लाना क्या है, मुश्किल है। इसके नामकरण को किसी एक दायरे में लाना मुश्किल है। इसलिए एंड्रयू हेवुड ने कहा कि EU को, सोवियत EU को, यूरोपियन यूनियन को इसे राजनीतिक सिद्धांत के किसी एक वर्ग में रखना असंभव है। तो यह सेंटेंस भी पूछा जा सकता है कि किसके लिए कहा गया, तो यूरोपियन यूनियन के लिए कहा गया। किसने कहा, एंड्रयू हेवुड ने कहा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो नोट समझ में आ रहा होगा और बिल्कुल सिलेबस के हिसाब से चल रहे हैं आप, इस बारे में बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। जब हम objective type one liner question लेके आएंगे तो आपको एकदम क्लिक होता जाएगा कि ये चीज़ें हमने उसमें पढ़ी हैं। तो वीडियो नोट देखने के लिए धन्यवाद। सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नोट में।